हिमादि तुंग श्रृंग पर प्रबुद्ध शुद्ध भारती, स्वयं प्रभा समुज्ज्वला स्वतंत्रता पुकारती। अमर्त वीर पुत्र हो दृढ़ प्रतिज्ञ सोच लो, प्रशस्त पुण्य पंथ है बढ़े चलो बढ़े चलो। नमस्कार बच्चों, मैं Savita Devi, सहायक अध्यापक, राजकीय इंटर कॉलेज नोएडा, गौतम बुद्ध नगर। बच्चों, आज हम कक्षा बारह हिंदी विषय में अलंकार का अध्ययन करेंगे। अलंकार के विषय में आपने पहले भी बहुत पढ़ा होगा, कक्षा नौ में, कक्षा दस में, कक्षा ग्यारह में भी आपने अलंकार पढ़े हैं। आज हम अलंकार का विस्तार से अध्ययन करेंगे। कुछ नए अलंकार जो कक्षा बारह में आपको पढ़ने हैं, हम उन पर भी अध्ययन करेंगे। तो काव्य सौंदर्य के तत्व हमारा उपविषय है। काव्य सौंदर्य के तत्व, काव्य सौंदर्य के तत्व क्या होते हैं, सबसे पहले हम इस पर दृष्टि डालेंगे बच्चों। काव्य सौंदर्य के तत्व वो होते हैं जो किसी काव्य को, किसी पंक्ति को सुंदर बनाने में सहायक होते हैं। जैसे किसी स्त्री को सुंदर बनाने में जो सहायक आभूषण होते हैं, सहायक तत्व होते हैं, वो कौन-कौन से हैं? उनके वस्त्र, साज सज्जा की वस्तु, उनके आभूषण, इन सब के माध्यम से कोई स्त्री अपने रूप को संवारती है या सुंदर बनती है। उसी प्रकार कविता को भी सुंदर बनाने के लिए कुछ तत्व निर्धारित किए गए हैं, जिसमें रस, छंद और अलंकार हैं। ठीक है, तो बच्चों आज हम पहला तत्व पढ़ेंगे अलंकार। अलंकार का पहला भाग हम पढ़ेंगे। दो भागों में बटा हुआ है अलंकार, दो भागों में बांटा है हमने इसको पढ़ाने के लिए। आज हम इसका पहला तत्व भाग पढ़ेंगे। चलिए देखते हैं बच्चों। अलंकार पढ़ने से पहले हम इसके अर्थ के विषय में देख लेंगे। अर्थ आपने पहले भी पढ़ा होगा, पिछली कक्षाओं में भी आपने इसका अध्ययन किया होगा। कोई नया अर्थ मैं नहीं बताऊंगी यहाँ। अलंकार का अर्थ आभूषण ही होता है। ठीक है, हम देखेंगे अलंकार के अर्थ को। अलंकार का अर्थ है आभूषण। जैसे आभूषण सौंदर्य बढ़ाने में सहायक होते हैं, उसी प्रकार काव्य में अलंकारों का प्रयोग करने में काव्य की शोभा बढ़ जाती है, काव्य की सुंदरता बढ़ जाती है, सुनने में अच्छे लगते हैं। जैसे प्रारंभ में मैंने आपको कुछ दो चार पंक्तियां सुनाई थी, सुनकर आप ओज से भर गए होंगे, वीर रस से युक्त वो पंक्तियां थी। इस इन पंक्तियों को सुनने में आनंद क्यों आपको प्राप्त हुआ, सुनने में आपको वो अच्छी क्यों लगी?
वो वो कारण है कि इनके तत्वों के माध्यम से हम कविता को सुंदर बनाते हैं। तो हम आज उन्हीं में से एक तत्व पढ़ रहे हैं, अलंकार। काव्य की शोभा बढ़ाने वाले तत्वों को हम अलंकार कहते हैं। अलंकार का प्रयोग शब्द और अर्थ दो तरीके से होता है। शब्दों में जब चमत्कार उत्पन्न करते हैं और अर्थों के माध्यम से भी हम काव्य में चमत्कार उत्पन्न करते हैं। बच्चों, अब हम देखेंगे अलंकार की परिभाषा। ठीक, हमारे हिंदी साहित्य के प्रसिद्ध आलोचक डॉक्टर रामचंद्र शुक्ल के द्वारा दी गई यह परिभाषा हम देखेंगे, अलंकार क्या होते हैं। भावों का उत्सर्ग, उत्कर्ष दिखाने और वस्तुओं के रूप, गुण, क्रिया का अधिक तीव्रता से अनुभव कराने वाले सहायक तत्व जो हैं या उक्तियां जो हैं वो अलंकार कहलाती हैं या अलंकार कहलाते हैं। अब हम देखेंगे बच्चों अलंकार के भेद। कितने प्रकार के अलंकार आप पढ़ेंगे अपने पाठ्यक्रम में। अलंकार के भेद हम देखेंगे। दो प्रकार के अलंकार होते हैं, पहला शब्दालंकार और दूसरा अर्थालंकार। शब्दालंकार और अर्थालंकार पे भी हम संक्षिप्त अध्ययन देख करेंगे, देखेंगे। जहां केवल शब्दों के माध्यम से काव्य में चमत्कार उत्पन्न होता है वहां पर शब्दालंकार होता है। अर्थालंकार जहां पर अर्थ के माध्यम से काव्य में चमत्कार उत्पन्न होता है उसे अर्थालंकार कहते हैं। आपके पाठ्यक्रम में हम शब्दालंकार के तीन प्रकार पढ़ेंगे, अनुप्रास, यमक और श्लेष। अर्थालंकार के जो मुख्य प्रकार हम पढ़ेंगे बच्चों, जो आपके पाठ्यक्रम में निर्धारित किए गए हैं, वो हैं उपमा, उत्प्रेक्षा, रूपक, प्रतीप, अतिशयोक्ति, भ्रांतिमान, संदेह, दृष्टांत और अनन्वय। आपने उपमा, उत्प्रेक्षा, रूपक के विषय में और अतिशयोक्ति के विषय में पहले की कक्षाओं में भी पढ़ा होगा, लेकिन आज हम कुछ नए अलंकारों के विषय में भी अध्ययन करेंगे। चलिए बच्चों, आगे हम देखेंगे इनके प्रकार की परिभाषा और उदाहरण। इन्हें हम समझेंगे एक एक करके, इनकी परिभाषा और इनके उदाहरण जो आपकी परीक्षा में पूछे जाते हैं। चलिए देखिए, पहला अलंकार हम देखते हैं अनुप्रास अलंकार। अनुप्रास अलंकार के विषय में आप बहुत पहले से पढ़ते चले आ रहे होंगे। आपने कक्षा 9, 10, 11 में अनुप्रास के विषय में पढ़ा होगा। यहाँ भी हम अनुप्रास को देखेंगे। अनुप्रास अलंकार की परिभाषा आप सभी भली भांति जानते होंगे, लेकिन हम इसको यहाँ पे अध्ययन करेंगे, इसलिए इसकी परिभाषा और उदाहरण हम देखेंगे। जहाँ पर वर्णों की आवृत्ति बार बार होती है, जहाँ पर जिस काव्य में व्यंजन वर्णों की आवृत्ति बार बार होती है वहाँ पर अनुप्रास अलंकार होता है। बच्चों, वर्ण जैसे क, ख, म, ठीक, ये वर्ण सिंगल जो शब्द वर्ण होते हैं, अक्षर होते हैं, उन्हें हम वर्ण कहते हैं। जब काव्य में वर्ण बार बार एक पंक्ति में प्रयोग होते हैं वहाँ पर अनुप्रास अलंकार होता है। उदाहरण के माध्यम से हम समझेंगे। देखिए, मधुर मधुर मुस्कान मनोहर मनुज वेश का उजियारा। ठीक, यहाँ पर उदाहरण देखकर आप समझ पा रहे होंगे कि यहाँ पर म वर्ण की आवृत्ति बार बार की गई है। ठीक है, म यहाँ पे पहले शब्द में आया है, दूसरे शब्द में भी मधुर में पहले म आया है, तीसरे शब्द में भी मुस्कान में पहले म आया है, मनोहर में म आया है, मनुज में म आया है। यहाँ पर बार बार म वर्ण की आवृत्ति हो रही है, इसलिए यहाँ पर अनुप्रास अलंकार है। ठीक है बच्चों, एक और उदाहरण हम देखेंगे। कालिंदी कुंज कदम्ब की डारी, यहाँ पर क वर्णों की बार बार आवृत्ति हो रही है, इसलिए यह भी अनुप्रास अलंकार का उदाहरण है। अब हम देखेंगे बच्चों आगे दूसरा अलंकार यमक अलंकार। बच्चों, यमक अलंकार से भी आप भली भांति परिचित हैं, फिर भी हम यहाँ पे इसका परिभाषा और इसके उदाहरण के विषय में समझेंगे। परिभाषा हम देखेंगे, जहाँ पर दो शब्दों का प्रयोग होता है, दो या उससे अधिक शब्द आए और प्रत्येक बार उसका अर्थ भिन्न भिन्न हो, अलग अलग हो, अर्थ दोनों बार अलग होने चाहिए, शब्द दो बार होने चाहिए या उससे ज़्यादा भी आ सकते हैं, और प्रत्येक बार जब उसका अर्थ भिन्न होगा वहाँ पर यमक अलंकार होता है। यमक अलंकार के हम उदाहरण से समझेंगे बच्चों। देखिए, कनक कनक, ठीक है, दो बार प्रयुक्त हुआ है। इस एग्जाम्पल को बहुत सारे बच्चे याद कर चुके होंगे, इसलिए ये एग्जाम्पल बहुत सरल है आपके लिए। इस इस उदाहरण के माध्यम से समझा रहे हैं हम। कनक कनक ते सौ गुनी मादकता अधिकाय, या खाए बौराए जग वाक पाए बौराए। ठीक है, इसका स्पष्टीकरण हम देखेंगे। इस पद्य में कनक शब्द का प्रयोग दो बार हुआ है और कनक का अर्थ, पहले कनक का अर्थ सोना और दूसरे कनक का अर्थ धतूरा है। ठीक है, कनक के दो बार प्रयुक्त हुए शब्द के दोनों अर्थ भिन्न भिन्न हैं, इसलिए यहाँ पर यमक अलंकार है। चलिए, अब देखेंगे बच्चों हम श्लेष अलंकार। श्लेष अलंकार और यमक अलंकार में काफ़ी मात्रा में भिन्नता नहीं दिखाई देती है, ये लगभग एक जैसे ही दिखते हैं। यमक अलंकार में जहाँ दो बार शब्द प्रयुक्त होते हैं और दोनों बार अर्थ भिन्न होते हैं, लेकिन श्लेष अलंकार में शब्द एक ही बार प्रयुक्त होता है, उसके अर्थ कई होते हैं। ठीक है, चिपके हुए अर्थ कहा जा सकता है। परिभाषा देखकर हम समझने का प्रयास करेंगे। श्लेष अलंकार का अर्थ होता है चिपका हुआ या मिला हुआ। जब एक ही शब्द में हमें विभिन्न अर्थ मिलते हों तो उसे श्लेष अलंकार कहते हैं। अर्थात जब किसी शब्द का प्रयोग एक ही बार किया जाए लेकिन उसके अर्थ कई निकलते हों तो वहाँ पर श्लेष अलंकार होता है। उदाहरण देखेंगे हम। रहीमन पानी राखिए, बिन पानी सब सून, पानी गए न उभरे, मोती मानुस चून। देखिए बच्चों, यहाँ पे पानी शब्द का तीन बार प्रयोग हुआ है और प्रत्येक बार पानी शब्द का अर्थ भिन्न भिन्न है। ठीक है, या पानी शब्द को एक ही चिपके हुए अर्थ में ले सकते हैं। देखेंगे तीन अर्थों में प्रयोग हुआ है पानी का शब्द। पहला अर्थ है मनुष्य के संदर्भ में, जब इसका मतलब होता है विनम्रता से। रहीम कह रहे हैं कि मनुष्य में हमेशा विनम्रता होनी चाहिए। दूसरा अर्थ हम देखेंगे इसका आभा, तेज या चमक से है। रहीमदास कहते हैं चमक के बिना मोती का कोई मूल्य नहीं होता। तीसरा अर्थ जल से, जिसे आटे से जोड़कर दर्शाया गया है। रहीमदास जी का कहना है कि जिस तरह आटे का अस्तित्व पानी के बिना नम्र नहीं हो सकता, मोती का मूल्य उसी आभा के बिना नहीं हो सकता। उसी तरह मनुष्य को भी अपने व्यवहार में हमेशा पानी के समान विनम्रता दर्शानी चाहिए। ठीक है बच्चों, श्लेष अलंकार में शब्द एक, उसके अर्थ भिन्न। यमक अलंकार में शब्द दो, उसके अर्थ भी दो। ठीक है, चलिए बच्चों, आपका शब्दालंकार समाप्त हुआ। अर्थालंकार पढ़ने से पहले हम उपमेय और उपमान के विषय में ध्यान से सुन लेंगे, समझ लेंगे, क्योंकि अर्थालंकार में लगभग हर अलंकार में उपमेय और उपमान का आपको समझना बहुत आवश्यक है। उपमेय किसे कहते हैं, उपमान किसे कहते हैं, चलिए देखते हैं। उपमा अलंकार के प्रमुख अंग हैं। अर्थालंकार के लगभग सभी अलंकारों में आपको उपमेय और उपमान सुनने को मिलेगा। ठीक है, तो इसके अर्थ को ध्यान से सुनेंगे और इसे याद ज़रूर रखेंगे, तभी हम आगे के अलंकारों को समझ पाएंगे। ठीक, तो उपमा अलंकार को पढ़ने से पहले उसके अंग देख लेंगे हम। पहला, उपमेय, जिसकी हम तुलना करते हैं, जिसकी तुलना होती है, जैसे सीता का मुख, सीता के मुख की तुलना हो रही है, ठीक है। उपमान क्या होता है? जिससे हम तुलना करते हैं, अर्थात चंद्रमा, ठीक। सीता के मुख की तुलना हम चंद्रमा से कर रहे हैं, तो सीता का मुख उपमेय होगा और चंद्रमा उपमान होगा। जिससे हम तुलना कर रहे हैं और जिसकी हम तुलना कर रहे हैं वह उपमेय, जिससे हम तुलना कर रहे हैं वह उपमान। समान धर्म बच्चों, जिस चीज की हम तुलना करते हैं, हम सुंदरता की तुलना कर रहे हैं, हम उसके गुणों की तुलना कर रहे हैं, हम जिस चीज की तुलना कर रहे हैं वह समान धर्म के अंतर्गत आता है। और वाचक जो शब्द होते हैं, जिससे सा, सी, से जो शब्द तुलना करने के लिए प्रयुक्त होते हैं, समान, जैसे, तरह, वो शब्द जिनके माध्यम से हम किसी चीज़ की तुलना करते हैं, ठीक है, वो वाचक शब्द कहलाते हैं। जो शब्द तुलना करने के लिए प्रयुक्त हों, जैसे सा, सी, से, समान, ठीक। तो यहाँ पर देखिए ध्यान से जो एग्जाम उदाहरण दिया हुआ है, सीता का मुख, सीता का मुख बच्चों उपमेय होगा, चंद्रमा उपमान होगा, समान वाचक होगा, और किसकी तुलना कर रहे हैं, किस चीज की तुलना कर रहे हैं, सुंदरता की, ठीक है, तो वह समान धर्म होगा। उपमा अलंकार हमने देखा, उपमा अलंकार के विभिन्न चार अंग थे। उपमा अलंकार का पहला अंग उपमेय, दूसरा उपमान, तीसरा वाचक धर्म और तीस चौथा साधारण धर्म, ठीक बच्चों। तो उपमा अलंकार में को पढ़ने से पहले मैंने आपको उपमेय और उपमान के विषय में बताया। उपमेय और उपमान बच्चों बहुत अच्छे से याद रखिएगा। उपमेय जिसकी हम तुलना कर रहे हैं, उपमान जिससे हम उसकी तुलना कर रहे हैं, ठीक है, ये याद रखेंगे तो आप अर्थालंकार के सभी प्रकार बहुत अच्छे से समझ पाएंगे और उसे याद रख पाएंगे, ठीक है। चलिए उपमा अलंकार के विषय में हम जानेंगे, परिभाषा देखेंगे हम उपमा अलंकार की। जब किन्हीं दो वस्तुओं के गुण, आकृति, स्वभाव आदि में समानता दिखाई जाए, दो भिन्न वस्तुओं की तुलना की जाए, वहां उपमा अलंकार होता है। उपमा अलंकार में एक वस्तु या प्राणी की तुलना किसी दूसरी प्रसिद्ध वस्तु से की जाती है। उदाहरण देखेंगे हम।
पीपर पात सरस मन डोला। मन की तुलना की जा रही है किससे? पीपल के पत्ते से, ठीक है। और पीपल के पत्ते के समान मन क्या कर रहा है? डोल रहा है, ठीक है। और समानता दिखाई गई है। तो देखेंगे हम यहाँ उपमेय क्या है, उपमान क्या है, वाचक क्या है, साधारण धर्म क्या है, ठीक। किसकी तुलना हो रही है? मन की, तो मन क्या होगा? उपमेय। किससे हो रही है? पीपल के पत्ते से, तो पीपल का पत्ता उपमान। क्या हो रहा है? साधारण धर्म क्या हो रहा है? गुण क्या है? डोल रहा है, तो डोल क्या है? साधारण धर्म। और सरसी शब्द जो प्रयोग हुआ है वह समानता दर्शा रहा है, इसीलिए यह वाचक है, ठीक है। स्पष्टीकरण में हम देखेंगे, ऊपर दिए गए उदाहरण में मन को पीपल के पत्ते की तरह हिलता हुआ बताया गया है। उदाहरण में मन उपमेय है, पीपल का पत्ता उपमान है, डोला साधारण धर्म है और वाचक शब्द सरस या समान है। जैसा कि हम जानते हैं कि जब किन्हीं दो वस्तुओं की उसके एक समान धर्म की वजह से तुलना की जाती है, वहाँ उपमा अलंकार होता है। एक दूसरे उदाहरण से हम समझेंगे। सागर सा गंभीर हृदय हो, गिर सा ऊंचा हो जिसका मन, ठीक। सा शब्द का प्रयोग हुआ है, मैंने पहले बताया उपमा अलंकार की पहचान आप पहचान सकते हैं उपमा अलंकार के वाक्य या काव्य को देख करके। सा, सी, से, जैसे, तरह, समान, सरसी आदि शब्द काव्य की पंक्तियों में इस्तेमाल हों तो वहाँ पर आप आसानी से पहचान पाएंगे कि यह उपमा अलंकार की पंक्ति है या उदाहरण है, ठीक है बच्चों। उपमा अलंकार के बाद हम देखेंगे अर्थालंकार का दूसरा अलंकार उत्प्रेक्षा अलंकार। बहुत ही महत्वपूर्ण अलंकार है बच्चों, बहुत ज़्यादा इसका परिभाषा आपके परीक्षा में पूछा जाता है, बहुत अच्छे से इसे याद रखिएगा और बहुत आसान, ठीक है। जिस प्रकार हमने उपमा अलंकार में पढ़ा, उपमेय और उपमान में समानता दर्शाई जाए, ठीक। उत्प्रेक्षा में बच्चों संभावना की जाती है, कल्पना की जाती है कि ऐसा है भी या नहीं, ठीक। जैसे हमने कक्षा 11 में प्रवेश लिया, अंत तक हमारे अंदर ये संभावनाएं उठती रहती हैं कि हम पास हो जाएंगे, ठीक है। अभी परिणाम घोषित नहीं हुआ, लेकिन संभावना है कि हम पास हो जाएंगे। समझ पा रहे होंगे आप। संभावना या कल्पना जो पहले से निर्धारित की जाती है वह उत्प्रेक्षा अलंकार के अंतर्गत आती है। देखेंगे हम परिभाषा से समझेंगे और उदाहरण के माध्यम से समझने का प्रयास करेंगे।
जहां समानता होने के कारण उपमेय में उपमान की कल्पना की जाए, संभावना हो, तब वहां उत्प्रेक्षा अलंकार होता है। यदि पंक्ति में उत्प्रेक्षा अलंकार की पहचान भी बच्चों जान लीजिए, उपमा अलंकार की आपने पहचान देखी, सा सी से जैसे तरह समान शब्द अगर पंक्ति में आते हैं तो आप पहचान पाएंगे उपमा अलंकार है। उत्प्रेक्षा अलंकार में यदि ये शब्द आते हैं किसी पंक्ति में, मनु जनु जनहु जानो मानहु मानो निश्चय ईव ज्यों, यदि किसी पंक्ति में ये शब्द आते हैं तो आप आसानी से समझ पाएंगे कि वह उत्प्रेक्षा अलंकार है। उत्प्रेक्षा अलंकार को उदाहरणे का, उदाहरण को पहचानने का यह एक पहचान या तरीका भी है, वहां उत्प्रेक्षा अलंकार होता है। उदाहरण देखेंगे बच्चों, उस काल मारे क्रोध के तनु कांपने लगा, मानो हवा के जोर से सोता हुआ सागर जगा। ठीक है, मानो शब्द का प्रयोग हुआ है, ध्यान से देखिएगा। मानो, मानो शब्द क्या है? पहचान है उत्प्रेक्षा अलंकार की। दूसरा, हम संभावना कर रहे हैं किसकी? उस काल मारे क्रोध के, क्रोध के कारण उसका तन ऐसे कांपने लगा, अर्जुन के विषय में यहाँ पे बात की जा रही है, तन ऐसे कांपने लगा उसका जैसे हवा के जोर से सोता हुआ क्या हुआ, सागर जगा। यहाँ पे हम मान रहे हैं ऐसा हुआ नहीं होगा, ठीक है, सोता हुआ सागर नहीं जगा होगा उसके क्रोध से, लेकिन हमने ये संभावना की, हमने ये कल्पना की कि वह इतना क्रोधित हुआ होगा कि ऐसा लग रहा था जैसे सोता हुआ सागर जग गया। ठीक है, तो इस तरीके से हमने कल्पना करके, संभावना करके पहचान प्राप्त की कि उत्प्रेक्षा अलंकार संभावनाओं और कल्पना पर आधारित है। ठीक, दूसरे एग्जाम्पल में देखेंगे, सोहत ओढ़े पीठ पट श्याम सलोने गात, मानो नीलमणि शैल पर आतप पड़्यो प्रभात। यहाँ पे मानो शब्द का भी प्रयोग हुआ है, इस कारण भी हम पहचान पाएंगे कि यह उत्प्रेक्षा अलंकार है। चलिए बच्चों, आगे हम रूपक अलंकार देखेंगे। रूपक अलंकार बच्चों, उपमा, उत्प्रेक्षा, रूपक। उपमा जहां उपमेय उपमान में समानता दर्शाई जाए, उत्प्रेक्षा जहां उपमेय उपमान में संभावना की जाए, कल्पना की जाए, रूपक जहां उपमेय में उपमान का भेद रहित आरोप कर दिया जाए, अर्थात दो अलग तत्व दोनों को मिलाकर एक ही कह दिया जाए। ठीक है, जैसे ये पेंसिल है, ठीक, और ये सेल है, ठीक है, दो अलग तत्व, दोनों को मिलाकर हमने एक नाम दे दिया, कुछ भी, कोई भी एक नाम, ठीक है, हमने दोनों को मिला के एक कह दिया पेन, या कुछ भी कह दिया, ठीक है। तो दो तत्व जब एक होकर के एक नाम हो जाते हैं, कोई आरोप, आरोप करने के बाद कोई भेद नहीं रहता, ठीक, कुछ भी अलग नहीं होता, वहां पे रूपक अलंकार होता है। परिभाषा के माध्यम से हम समझने का प्रयास करेंगे।
जब गुण की अत्यंत समानता के कारण उपमेय को ही उपमान बता दिया जाता है। उपमेय जिसकी हम तुलना कर रहे हैं, उपमान जिससे हम तुलना कर रहे हैं, दोनों को मिलाकर एक कह दिया जाता है, दोनों एक ही है, ठीक है। उदाहरण में देखेंगे हम आगे, बता दिया जाता है, यानी उपमेय और उपमान में अभिन्नता दर्शाई जाए, बिल्कुल भिन्न नहीं है, एकदम एक ही है, कुछ भी इसमें अलग नहीं है, तो यहाँ पर क्या होगा, रूपक अलंकार होता है। रूपक अलंकार में उपमा और उपमेय में कोई अंतर दिखाई नहीं देता। उदाहरण देखेंगे हम। बीती विभावरी जागरी, अंबर पनघट में डुबो रही तारा घट उषा नागरी। रात बीत चुकी है, विभावरी बीत चुकी है और क्या कर रही हैं, अंबर पनघट में, अंबर को ही क्या कह दिया गया, पनघट। पनघट अलग है, अंबर अलग है, लेकिन अंबर और पनघट को ही पनघट कह दिया गया, अंबर को ही पनघट कह दिया गया, ठीक है। दो अलग तत्व लेकिन दोनों को एक मिलाकर एक ही कह दिया गया। डुबो रही तारा घट, तारा रूपी घड़े को, तारे अलग हैं, घड़ा अलग है, लेकिन दोनों को मिलाकर हमने घड़ा कह दिया, तारा रूपी घड़ा। और तीसरा उषा नागरी, उषा रूपी स्त्री, सुबह अलग है, ठीक है, प्रातः काल, और प्रातः काल को ही हमने स्त्री कह दिया। नागरी नगर में निवास करने वाली, तो यहाँ पे नागरी को का अर्थ हम महिला से लेंगे। तो अंबर पनघट में डुबो रही तारा घट उषा नागरी, ठीक। जैसा कि आप ऊपर दिए गए उदाहरण में देख सकते हैं, यहाँ उषा में नारी नागरी का, अंबर में पनघट का, तारा में घट का निषेध रहित आरोप है, उसी को कह दिया गया। अतः यहाँ पर हम देख सकते हैं उपमान में उपमेय अभिन्न है, जुड़ा हुआ है, इसलिए यहाँ पर रूपक अलंकार है। इस पंक्ति में भी देखेंगे, उदित उदयगिरी मंच पर रघुवर बाल पतंग। उदित उदयगिरी पर्वत, ठीक है, पर्वत को मंच कह दिया गया, उदयगिरी मंच को उदयगिरी रूपी मंच कौन है, रघुवर बाल पतंग। जैसे पर्वत पर सूर्य निकलता है वैसे ही मंच पर प्रभु राम जो है सूर्य की तरह निकलकर आ गए हैं। तो प्रभु राम को सूर्य की उपमा दी गई, उपमा या जोड़ा गया है, और उदयगिरी को पर्वत को मंच कहा गया, दोनों को एक ही कह दिया गया है, इसलिए यहाँ पर रूपक अलंकार है। बच्चों, अलंकार का पहला अध्याय हमारा यहीं समाप्त होता है। अलंकार के अगले अध्याय में हम पढ़ेंगे इसके अन्य प्रकार, और इसके अन्य प्रकार के साथ-साथ हम प्रश्न अभ्यास, संपूर्ण अलंकार के प्रश्न अभ्यास भी करेंगे। मैं आशा करती हूँ कि आपने बहुत अच्छी प्रकार से समझा होगा अलंकार को, और आगे भी आपको कोई समस्या इसे समझने में नहीं आएगी। बहुत-बहुत धन्यवाद।